साथियो, आज जो प्रोग्राम हमने लॉंच किया है, उसकी टाइमिंग अपने आप में बहुत विशेश हैं, हम आजादी के 75 वर्ष में प्रवेश करने वाले हैं, यहां से देश के लिए अगले 25 वर्ष बहुत महत्वपूरून है। इन आने वाले 25 साल में हमारे कामकाच के तरीका, हमारे रोजमरा के जीवन, हमारे व्यापार कारोबार में अनेक अनेक परिवर्तन होने वाले हैं, होंगे ही जिस तरह टेकनोलोजी बदल रही हैं, हमारी लाइफस्टाइल हो या फिर हमारी एकॉनमी दोनों में बहुत बदलाव होगा। इस परिवर्तन के बीच हमारे परियावरन, हमारी जमीन, हमारे संसादन, हमारे रोव मटरियल, इन सभी की रक्षा भी उतनी ही जरूरी है। टेकनोलोजी को ड्राइव करने वाले रेर अर्थ मेटल्स जो आज ही रेर हैं, लेकिन जो मेटल आज उपलग्द हैं, वो भी कब रेर हो जाएंगे, यह कहना मुश्किल है। बविश्च में हम टेकनोलोजी और इनोवेशन पर तो काम कर सकते हैं, लेकिन जो धर्ती माता से हमें संपदा मिलती हैं, वो हमारे हाथ में नहीं हैं। इसलिए आज एक तरफ भारत डीप ओशन मिशन के माध्यम से नई संभावनाओं को तलास रहा हैं, तो वहीं सर्कुलर एकानामी को भी प्रोट्साहित कर रहा हैं। कोशिज यह हैं कि विकास को हम सस्थेनेबल बनाएं, एन्वार्मेंट फ्रेंडली बनाएं। क्लाइमेट चेंज की चुनवतियां हम आए दिन अनुभव कर रहे हैं। इसलिए भारत को अपने हित में, अपने नागरीकों के हित में बड़े कदम उठाने जरूरी हैं। इसी सोच के साथ बीते सानों में, एनर्जी सेक्टर में अभूत्पुर्व काम हुआ है। सोलार और विंग पावर हो, या फिर बायो फियल, आज भारत दुनिया में अग्रणी देशों में शामिल हो रहा है। वेश्ट वेल का एक बहुत बड़ा भियान चलाया जा रहा है। इसको स्वच्छता से भी जोड़ा गया है, और आत्मन निर्भरता से भी जोड़ा गया है। बल्कि आजकां तो हम सडकों के निर्माण में वेश्ट का बड़ी मात्रा में उप्योग कर रहे हैं। सरकारी बिल्डिंग, गरीबों के लिए घर के निर्माण में भी री साइकलिंग को प्रुसाहित किया जा रहा है। साथियों, ऐसे ही अनेक प्रयासों में आज आज आटोमेबिल सेक्टर का नाम भी जूड़ गया है। इस पॉलिसी से सामान्य परिवारों को हर प्रकार से बहुत लाब होगा। सबसे पहला लाब तो यह होगा कि पुरानी गाड़ी को स्क्रेप करने पर एक सर्टिफिकेट मिलेगा। यह सर्टिफिकेट जिसके पास होगा उसे नई गाड़ी की खरीद पर रेजिस्ट्रेशन के लिए कोई पैसा नहीं देना होगा। इसके साथ ही उसे रोड टेक्स में भी कुछ छुट दी जाएगी। दूसरा लाब यह होगा कि पुरानी गाड़ी की मेंटेनन्स कॉस्ट, रिपेर कॉस्ट, फ्यूवल एपिजनसी इसमें भी बच्चत होगी। दीसरा लाब सीधा जीवन से जुडा है। पुरानी गाड़िया, पुरानी टेक्नलोजी की कारण रोड एक्सिडेन का खत्रा बहुत अधिक रहता है। उससे मुक्ति मिलेगी। चौथा, इससे हमारे स्वास्त पर प्रदूशन के कारण जो असर पड़ता है। उसमें भी कमी आएगी। और सबसे बड़ी बात ये हैं कि इस पॉलिसी के तहट गाड़ी सिर्फ उसकी एज देखकर ही स्क्रेप नहीं की जाएगी। गाड़ीों का वैज्ञानिक तरीके से ऑथोराइज ऑटोमेटेड टेस्टिंग सेंटर्स पर फिटनेस टेस्ट होगा। अगर गाड़ी अनफिट होगी तो वैज्ञानिक तरीके से स्क्रेप किया जाएगा। इसके लिए देश भर में जो रजिस्टर्ड वेहिकल स्क्रेपिंग फसिलिटी बनाई जाएगी वो टेक्नलोजी डिवन हो, ट्रांस्परेंट हो, ये भी सुनिशित किया जाएगा।